So welcome back to my channel, this is Shivani Keswani. आज हम एक नई सीरीज़ लेके आए हैं आपके लिए। ये सीरीज़ रहने वाली है SSC MTS के मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस। ये हम इंग्लिश क्वेश्चंस यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। 25 प्लस क्वेश्चंस रहेंगे क्योंकि हम बहुत सारे रूल्स डिस्कस करेंगे, वर्ड्स डिस्कस करेंगे, इसलिए मैंने क्वेश्चंस कम लिए हैं ताकि वीडियो शॉर्ट एंड स्वीट रहे और आप जल्दी से देख के ख़त्म कर पाओ। तो यहाँ पे मैं क्वेश्चन पढ़ूंगी, क्वेश्चन का मतलब समझाऊंगी, कौन सी चीज़ कहाँ पे आती है वो बताऊंगी, और आपको वीडियो पॉज करके उसका सही आंसर चूज़ करना है, माइंड में रखना है, और फिर मैं आपको सही आंसर बताऊंगी कि वो सही आंसर क्यों है। ठीक है, तो आइए स्टार्ट करते हैं। अगर मेरे एफर्ट्स आपको पसंद आ रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और टेलीग्राम पर जुड़ने के लिए आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आइए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे SSC MTS जैसा कि आप देख पा रहे हैं फोर्टीन्थ मई 2017 की फर्स्ट सिटिंग का क्वेश्चन ले रही हूँ मैं। ये है एरर डिटेक्शन। तो क्वेश्चन पढ़ते हैं। He is not what you would call an honest man, doesn't he. तो यहाँ पे ये क्वेश्चन था। अब आप पॉज करके एक बार खुद से अटेम्प्ट कीजिए। आइए अब हम समझते हैं क्वेश्चन क्या है। He is not what you would call an honest man, वो ये वो ये नहीं है जो आप एक सच्चे इंसान को बोलोगे। डजेंट ही, क्या वो है? तो देखिए यहाँ डजेंट ही में एक एरर छुपा हुआ है। सबसे पहले हम देखते हैं ही के साथ इज़ लगा हुआ है। इज़ एक हेल्पिंग वर्ब होती है जैसा कि आप सब जानते हैं। ही एक प्रोनाउन होता है, प्रोनाउन वो सारे शब्द होते हैं जो नाउन की जगह लेते हैं। नॉट एक नेगेटिव वर्ड होता है। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि इज़ के साथ नॉट लगा हुआ है, तो ऑलरेडी हम एक नेगेटिव स्टांस ले चुके हैं। तो जब हम क्वेश्चन टैग, ये क्वेश्चन टैग का एक रूल होता है कि पॉजिटिव सेंटेंस के साथ हम नेगेटिव क्वेश्चन टैग लेते हैं और नेगेटिव सेंटेंस के साथ पॉजिटिव क्वेश्चन टैग लेते हैं। यहाँ पे अगर डज होता तो हम डजेंट डज ही लगाते, क्योंकि डज not पहले ही नेगेटिव हो चुका है तो यहाँ पे डज ही आ जाता। लेकिन क्योंकि यहाँ पे is not है तो यहाँ पे हम इज़ ही लगा देंगे। बहुत ही क्लियर कट क्वेश्चन है, बहुत ही इजी क्वेश्चन है। इस तरीके के क्वेश्चंस बार बार रिपीट होते हैं, इसलिए सीरीज़ को ज़रूर अटेम्प्ट कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Have you been doing what has been asked of you. अब देखिए यहाँ पे ये जो क्वेश्चन है आप पहले अटेम्प्ट कर लीजिए, फिर मैं बताती हूँ। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि हैव you been doing, क्या आप वही कर रहे हैं, what has been asked of you, जो आपसे बोला गया है। तो देखिए what has been, आपको पता है हैज़ बीन के बाद हमेशा पास्ट वर्ब आती है, वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है, और लेकिन यहाँ पे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लिखी हुई है आस्क। आस्क का हमने प्लूरल सिंगुलर बना दिया आस्क, लेकिन यहाँ पे वर्ब की थर्ड फॉर्म आनी चाहिए, तो यहाँ पे क्वेश्चन 916 का आ जाएगा टू आंसर, इसमें आ जाएगा आस्क्ड, आस्क्ड आंसर हो जाएगा आपका, क्योंकि हमेशा याद रखिए ये ग्रामर का बहुत इंपॉर्टेंट रूल है, हैज़ बीन के साथ आप पास्ट टेंस यूज़ करते हैं। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। Love for ours environment is enough to protect nature. Attempt कीजिए, अब मैं आपको बताती हूँ। तो कभी भी आप देखेंगे लव फॉर आवर्स एनवायरनमेंट, हमारे वातावरण के लिए जो हमारा प्यार है ये काफ़ी है, is enough to protect nature, हमारे नेचर को प्रोटेक्ट करने के लिए, बचाने के लिए जो हमारा प्यार है हमारे एनवायरनमेंट के लिए वो काफ़ी है, ये क्वेश्चन बोल रहा है। लेकिन यहाँ पे आप देख पा रहे हैं आर्स कब, आर्स के बाद कभी भी हम कोई भी ऑब्जेक्ट नहीं लेते हैं, लेकिन यहाँ पे आर्स के बाद ऑब्जेक्ट लिया हुआ है, मतलब यहाँ पे एक एरर है। एरर यही है कि हमारा आर्स नहीं आएगा, हमारा सिर्फ आर आएगा, O U R, our environment, हमारे वातावरण। आर क्या होता है वो भी मैं आपको बता देती हूँ। आर होता है प्रोनाउन, प्रोनाउन का एक सब टाइप होता है पजेसिव प्रोनाउन। पजेसिव प्रोनाउन मतलब जो हम हक जताते हैं किसी पे, वो वाले प्रोनाउंस हमारे पजेसिव प्रोनाउंस में आ जाते हैं। जैसे कि my car, मेरी कार, मेरी कार है मतलब मेरा उस पर हक है, तो my will be your possessive pronoun. His hair, उसके बाल, तो उसके बाल हैं, उसका हक है, तो हिज भी उसका पजेसिव हो गया। हमारा घर, आर हाउस, तो आर हमारा, तो हमारा एनवायरनमेंट, आर एनवायरनमेंट, इसलिए यहाँ पे आर आया। क्लियर है आप सबको, बता दीजिए। आगे बढ़ते हैं। He has not been attending English classes for one week. अब यहाँ पे बोल रहे हैं कि उसने इंग्लिश क्लासेस एक हफ्ते से नहीं अटेंड की हैं। देखिए यहाँ पे जो एरर है वो है फॉर और सिंस का। फॉर और सिंस में बहुत ही बेसिक डिफरेंस होता है, आपने बहुत सारे टीचर्स से सुना होगा, लेकिन आज मैं इसको बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में आपको बताऊंगी। बाकी टीचर्स बोलते हैं सिंस होता है पॉइंट ऑफ टाइम के लिए यूज़ और फॉर होता है ड्यूरेशन ऑफ टाइम के लिए यूज़। इसका मतलब क्या होता है वो मैं आपको बता देती हूँ। सिंस हम तब यूज़ करते हैं जब हमें किसी भी टाइम की स्टार्टिंग पता हो, जैसे कि since 1991, since Monday, since Tuesday, since November, तो हमें यहाँ की स्टार्टिंग पता थी। लेकिन जब हमें कुछ स्टार्टिंग नहीं पता हो, since last week, since one week, यहाँ पे सिंस आएगा। लेकिन जब हमें सिर्फ ड्यूरेशन पता हो, मतलब कितना टाइम है सिर्फ ये पता हो और हमें स्टार्टिंग नहीं पता हो, जैसे for years, for two years, for three years, for five years, तो यहाँ पे हम फॉर यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे सिंस ये यूज़ होगा क्योंकि यहाँ पे हमने एक स्टार्टिंग टाइम बता रखा है कि एक हफ्ते के लिए, वो एक हफ्ते से स्टार्ट हुआ है, इसलिए हमने यहाँ पे फॉर नहीं सिंस यूज़ करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। I am too much pleased to know that you have topped the list. मैं बहुत खुश हूँ ये जान के कि आपने लिस्ट को टॉप कर दिया है। जैसे कि आप भी अपने एमटीएस के एग्जाम्स में टॉप करने वाले हैं, उसको जान के मैं भी बहुत खुश होने वाली हूँ। लेकिन मैं ये नहीं बोलूँगी कि I am too much pleased, मैं बोलूँगी I am very much pleased. Too much दिखाता है कि एक negative sense, he is too bored, वो बहुत ही ज़्यादा बोर हो चुका है। ही इज़ टू नेगेटिव, वो बहुत ही ज़्यादा नेगेटिव है, बहुत ही ज़्यादा एक अति दिखाते हैं हम, तो वो एक नेगेटिव सेंस देता है, इसलिए हम यहाँ पे टू यूज़ नहीं करेंगे, यहाँ पे हम यूज़ करेंगे वेरी मच। आगे बढ़ते हैं। It is a most beautiful painting in the gallery. यहाँ पे बोल रहे हैं कि ये गैलरी में बहुत ही सुंदर पेंटिंग है। आप मुझे बताइए, मोस्ट एक सुपरलेटिव डिग्री है, मतलब किसी भी चीज़ का सबसे ज़्यादा, तो ये सबसे ज़्यादा खूबसूरत पेंटिंग है। तो मोस्ट के साथ, बेस्ट के साथ, किसी भी वर्ड की सुपरलेटिव डिग्री के साथ हम द का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे जो एरर है वो है it is the most, he is the best, he she is the most beautiful. तो इस तरीके से हम यहाँ पे मोस्ट के आगे द लगा देंगे। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे है सेंटेंस इंप्रूवमेंट के क्वेश्चंस आ चुके हैं। Parents shall make strong efforts to curtail the extreme fad for fashion from their children's mind. अब यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि पेरेंट्स को क्या करना चाहिए, बहुत ही तगड़ा एफर्ट लगाना चाहिए, जिससे कि वो जो उनके बच्चों में, उनके बच्चों के दिमाग में जो फैशन के प्रति एक्सट्रीमली एक चाहत बढ़ी चली जा रही है, उसको रोकने के लिए पेरेंट्स को एक एफर्ट, बहुत ही स्ट्रॉन्ग एफर्ट लगाने की ज़रूरत है। तो यहाँ पे अब पेरेंट्स की ड्यूटी आ गई है, यहाँ पे कंपल्शन आ गया है कि पेरेंट्स को करना पड़ेगा वो एफर्ट, इस तभी जाके उनके बच्चे रुकेंगे। इसलिए यहाँ पे हम चूज़ करेंगे शुड। शुड दिखाता है कि कंपलसरी हो गया है, एक कंपल्शन आ गया है, एक ड्यूटी आ गई है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ये SSC multi tasking MTS exam में से शिफ्ट थर्ड में 4/10/2017 क्वेश्चन पूछा गया है। We all believe that a slight evaluation in your body temperature means we are getting sick. अब आप यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे भी वी है, यहाँ पे भी वी है, तो यहाँ पे योर कैसे आ गया? बिल्कुल गलत है। जब सब्जेक्टिव प्रोनाउन हमारा we use हुआ है, यहाँ पे भी we use हुआ है, तो यहाँ पे सब्जेक्टिव प्रोनाउन का ऑब्जेक्टिव uh, वाला प्रोनाउन यूज होगा, मतलब in our. We all believe that a slight evaluation in our body temperature means we are getting sick. इसका मतलब भी मैं आपको बता देती हूँ। हम ये सब भरोसा करते हैं, विश्वास रखते हैं कि अगर हमारे बॉडी टेम्परेचर में ज़रा सा भी इंक्रीज आ जाता है, इसका मतलब हम बीमार पड़ गए गए हैं।
आगे बढ़ते हैं। अब ये क्वेश्चंस हैं फिलअप्स के, तो ये भी आपके MTS में पूछे गए हैं 2014 में। Though this blanket is not made of wool, मैं जानती हूँ ये ब्लैंकेट वुल का नहीं बना हुआ है, लेकिन इसका टेक्सचर वुल जैसा है। अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन बहुत ही ईजी है। सबसे पहले तो वन ऑप्शन हम एलिमिनेट कर देंगे क्योंकि टेक्सचर एक नाउन है और नाउन के पहले यूज़ होने वाला वर्ड प्रोनाउन सॉरी एडजेक्टिव होता है, विशेषण होता है। नाउन की विशेषता बताने वाले शब्द एडजेक्टिव होते हैं, विशेषण होते हैं। तो यहाँ वूल हट जाएगा क्योंकि वूल एक नाउन होता है। अगला वुलन, वुलन मतलब वुल का बना हुआ। अब यहाँ पे वुल का तो बना ही नहीं हुआ है ब्लैंकेट, तो वुलन भी हट जाएगा। वूली मतलब भी ऊनी होता है, ऊन से बना हुआ होता है, तो ये तो ऊन से बना हुआ ही नहीं है। तो हम आराम से एलिमिनेट करके वूलिश पे पहुंच गए। वूलिश मतलब वुल जैसा टेक्सचर पर वुल से बना हुआ नहीं है। अगला चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। None of the guest ate much at the party because the food looked dash. अब इसके ऑप्शंस पढ़ते हैं, पहले हम क्वेश्चन को समझ लेते हैं। किसी भी गेस्ट ने, किसी भी गेस्ट ने फूड नहीं खाया पार्टी में, ज़्यादा फूड नहीं खाया, मच लिखा हुआ है, ज़्यादा फूड नहीं खाया क्योंकि फूड कैसा दिख रहा था, अनअप्रोचेबल। अनअप्रोचेबल मतलब जिस तक हम पहुंच ना सकें, जहां हमारी पहुंच ना हो। क्या फूड तक हमारी पहुंच नहीं होगी? बिल्कुल गलत, ये नहीं होगा। अनऑथराइज्ड मतलब इलीगल, जिसमें हमें अथॉरिटी ना हो, ये भी गलत। अनसेरिमोनियस, सेरेमनी तो मतलब कोई प्रोग्राम होता है, तो फूड के लिए हम अनसेरिमोनियस नहीं यूज़ करेंगे। अनएपिटाइजिंग मतलब जिसे देख के भूख ना लगे, एपिटाइजिंग मतलब जिसे देख के हमें भूख लग जाए, तो फूड ऐसा दिख रहा था जैसे भूख ही ना लगे, इस वजह से गेस्ट ने बहुत कम खाना खाया। आगे बढ़ते हैं। Trust dash God do the right, भगवान में ट्रस्ट रखें और सही करें, तो इन आएगा यहाँ पे, बहुत ही इजी क्वेश्चन था, भगवान में ट्रस्ट रखें और सही करें। अगला क्वेश्चन है, अब हम जाने वाले हैं एंटोनिम और सिनोनिम, यहाँ पे हम दोनों क्वेश्चंस करेंगे। ट्रांजिएंट, ट्रांजिएंट मतलब वो सारी चीज़ें जो कम समय के लिए होती हैं। परमानेंट इसका एंटोनिम हो जाएगा, जो हमेशा के लिए रहे वो परमानेंट। अनसर्टेन का मतलब होता है अनिश्चित, जो कभी हो सकता है नहीं हो सकता है, हमें पता नहीं है। प्रोविजनल और ट्रांजिस्ट्री, अब ये ट्रांजिटरी मतलब क्या होता है, जो टेम्प्रेरी हो, कम समय के लिए हो, तो ट्रांजिएंट का सिनोनिम हो जाएगा ट्रांजिटरी और परमानेंट हो जाएगा एंटोनिम। अब आ जाते हैं प्लम्प पे, तो प्लम्प मतलब होता है मोटा, ठीक है, तो यहाँ पे टॉल मतलब लंबा हो जाएगा, लीन मतलब झुका हुआ हो जाएगा, फैट मतलब मोटा हो जाएगा और स्किनी मतलब पतला हो जाएगा। तो फैट जो हो गया वो प्लम्प का सिनोनिम हो गया और प्लम्प का एंटोनिम हो जाएगा स्किनी। आगे बढ़ते हैं वेलियंट। वेलियंट मतलब जो बहादुर लोग होते हैं उनके लिए ये वेलियंट शब्द यूज़ होता है। ये एक एडजेक्टिव होता है, मतलब विशेषता बताता है। तो करेजियस बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, करेजियस मतलब बहादुर। क्वारलसम मतलब जो लड़ाकू होता है, लड़ता रहता है। रिपल्सिव मतलब जिससे घृणा आए, ठीक है, जिससे हम दूर भागने की दूर भागने की कोशिश करें। चीयरफुल मतलब हंसमुख, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन है वन वर्ड का, that which can not be moved, जिसे हम हिला ना सकें, सरका ना सकें, उसे हम क्या बोलते हैं? तो रैशनल। रैशनल मतलब होता है लॉजिकल, कोई भी चीज़ जिसके पीछे कोई लॉजिक हो। इरेडिकेबल मतलब जिससे हम जड़ से हटा सकें, वो होता है इरेडिकेबल। इंसॉल्वेंट मतलब जो दिवालिया निकल चुका है जिसका, वो इंसॉल्वेंट। इमोबाइल मतलब जिसे हम खिसका ना सकें, सरका ना सकें या हिला ना सकें, that which can not be moved. MTS exam में पूछा गया है ये क्वेश्चन। अगला बढ़ते हैं, ये सारे आपके वन वर्ड हैं। That which can be drunk, जिसे पिया जा सके। तो देखिए पोर्टेबल मतलब होता है जिसे पिया जा सके, तो राइट आंसर हो जाएगा पोर्टेबल। एडिबल मतलब जिसे खाया जा सके। पैलेटेबल मतलब जो टेस्टी हो। कल्पेबल मतलब जो कल्प्रिट हो, क्रिमिनल हो, जिसने कोई गलत काम किया है उसे कल्पेबल बोलते हैं। One who is neither intelligent not dull, जो ना ज़्यादा इंटेलिजेंट है नो और ना डल है, मतलब बीच का है, तो उसके लिए एवरेज हम बोलेंगे, एवरेज बीच का ही इंसान को बोलते हैं। लेकिन यहाँ पे मोस्ट मतलब जो वर्ड सबसे ज़्यादा फिट बैठता है हमें वो चूज़ करना रहता है, और वो है मीडियोकर। मीडियोकर मतलब जो इंसान ना किसी एक्सट्रीम पे है, एकदम बीच में है, ना ज़्यादा मोटा ना ज़्यादा पतला, उसके उसके लिए भी हम मीडियोकर यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे सही वर्ड होगा मीडियोकर। अगला है person leading a life of strict self discipline, जो इंसान बहुत ही सेल्फ डिसिप्लिन हो, स्ट्रिक्ट हो, हर चीज़ में स्ट्रिक्ट, मतलब चार बजे उठना है तो चार बजे ही उठना है, एक मिनट भी लेट नहीं होता है, उसके लिए हम यूज़ करते हैं एस्केटिक। एस्केटिक मतलब एकदम स्ट्रिक्ट इंसान, एकदम uh, जो अपने टाइम पे चीज़ें करता हो, उसे हम बोलते हैं person who is leading a life of strict self discipline. Disciplinarian मतलब भी वही होता है, लेकिन एस्केटिक एक वन वर्ड होता है इस पूरे सेंटेंस का। अथीस्ट मतलब जो भगवान में भरोसा ना करे। That which can not be perceived by touch, touch करे, टच करके जिसे हम समझ ना सकें उसे हम बोलते हैं इनटेंजिबल। टेंजिबल मतलब टच किया जा सके, इनटेंजिबल मतलब जिसे हम टच नहीं कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, ये आपके आ गए idioms. Apple of one's eye, तो इसे हम बहुत ही इजी सा ईडियम है, वेरी डियर टू समवन, मतलब किसी का बहुत ही प्यारा, उसे हम बोलते हैं apple of one's eye. To work like a dog मतलब बहुत ही ज़्यादा हार्ड वर्क करना होता है to work like a dog, कुत्ते की तरह काम करना। आगे बढ़ते हैं, ये आ गया आपका लास्ट पार्ट जो है स्पेलिंग एरर वाला। तो यहाँ पे आपको राइट स्पेलिंग चूज़ करनी है, तो वीडियो को पॉज कीजिए और फर्स्ट आंसर बताइए। फर्स्ट का क्या होगा? एक्सिलरेट, ये आंसर है फर्स्ट का, इसका मतलब होता है बहुत ही खुश। अगला आंसर है जर्नल। जर्नल की सही स्पेलिंग ये होती है J O U R N A L, मतलब रिकॉर्ड रखना। हैरिस की सही स्पेलिंग बहुत ही कंफ्यूजिंग होती है, तो हैरिस की स्पेलिंग यहाँ पे होगी H A R A double S. यहाँ पे डबल आर नहीं यूज़ होगा, बच्चे बहुत मिस्टेक करते हैं, यहाँ पे आपका सिंगल आर ही यूज़ होता है। हैरिस मतलब परेशान करना। लाइसेंस की सही स्पेलिंग होगी फर्स्ट वाली I L I C E N S E, licence मतलब आपको पता है। नेक्स्ट है म्यूनसिपल, तो म्यूनसिपल की स्पेलिंग होती है, देखिए बहुत सारे बच्चे यहाँ पे भी गलती कर देते हैं, ये पी ए एल नहीं होगा, ये पी एल ई होगा, म्यूनसिपल। ठीक है, तो यहाँ पे हमारे क्वेश्चंस कंप्लीट होते हैं। हमने 25 से ज़्यादा क्वेश्चंस देखे हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट थे। आप सबने आप अटेम्प्ट किए, कैसा लगा बताइए, क्वेश्चंस की क्वालिटी कैसी थी। वैसे क्वालिटी तो आप बोल ही नहीं सकते क्योंकि ये सारे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सबसे ज़्यादा रिपीट होते हैं। तो इन क्वेश्चंस को अच्छे से कीजिए, अगला पार्ट बहुत जल्दी आएगा। और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और अगर कोई भी प्रॉब्लम परेशानी हो तो नीचे हेल्पलाइन नंबर दिया हुआ है, उस पर कॉल करके आप अपनी परेशानी सॉल्व कर सकते हैं। साथ में व्हाट्सएप ग्रुप्स भी हमने SSC MTS के बना रखे हैं, separate for boys and girls, तो आप वहाँ पे जाके ऐड हो सकते हैं। बाकी और क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करने के लिए टेलीग्राम चैनल से जुड़ना ना भूलें। Thank you, bye bye.